हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस है हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। अपने हाथ की वीडियो बनवाने के लिए या फिर फ़ोन कंसल्टेशन लेने के लिए आप स्क्रीन पर दिखाए गए मेरे इस नंबर के ज़रिए संपर्क कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायर शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख पाएंगे फिंगर्स काफ़ी थिक नज़र आ रही हैं, काफ़ी अच्छी लेंथ में हैं, और साथ ही साथ सभी फिंगर्स के ऊपर आपको कुछ बारीक सीधी खड़ी रेखाएं नजर आएंगी। कुछ इस तरह की रेखाएं आप देख सकते हैं इनकी सभी फिंगर्स के लोअर एंड मिडल फैलेंजेस के ऊपर मौजूद हैं। ऐसी रेखाओं का होना बहुत पॉजिटिव होता है। जिनके भी हाथ पर ऐसी रेखाएं होती हैं ऐसे व्यक्ति बहुत मिलनसार स्वभाव के होते हैं। एक बहुत अच्छी पर्सनैलिटी, दूसरों के साथ बहुत अच्छे से पेश आने वाली नेचर ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। फिंगर्स का थिक होना आप यहां से देख सकते हैं। थिक फिंगर्स व्यक्ति को बहुत अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना देता है। अगर हम लंबाई की बात करें तो आप यहां पर देख पाएंगे इनकी जो गुरु फिंगर है यानी तर्जनी उंगली, यह वाली फिंगर काफी थिक होने के साथ साथ बिल्कुल स्ट्रेट है, बहुत अच्छी लंबाई में है, जिसकी वजह से ऐसा व्यक्ति काफी नॉलेजेबल होता है और साथ ही साथ दूसरों को गाइड करने वाली पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है जिनकी भी गुरु फिंगर स्ट्रांग होती है। ऐसे व्यक्ति अपने ज्ञान की वजह से, अपनी नॉलेज की वजह से दूसरों को हेल्प करने वाले होते हैं। अगर हम इनकी शनि फिंगर की बात करें तो शनि फिंगर यहाँ पर बिल्कुल स्ट्रेट और बहुत अच्छी लेंथ में नजर आ रही है। इस तरह की शनि फिंगर व्यक्ति को मेहनती नेचर का बनाती है। ऐसे व्यक्ति डिसिप्लिन्ड होते हैं, एक न्यायप्रिय और अनुशासन प्रिय टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में काफी अच्छी तरक्की कर पाने में ऐसे व्यक्ति जरूर कामयाब होते हैं। सूर्य फिंगर को देखा जाए यानी रिंग फिंगर, आप देख सकते हैं यह फिंगर लेंथ में इनकी गुरु फिंगर से भी हल्की सी अधिक आपको नजर आएगी और सूर्य फिंगर का लंबाई में होना व्यक्ति को काफी क्रिएटिव नेचर का बनाता है। बहुत अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं, काफी अच्छी क्रिएटिविटी रहती है, लेकिन साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति थोड़े रिस्क टेकर भी होते हैं। जीवन में रिस्क लेने से नहीं घबराते और कई बार तो अपनी इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी ऐसे व्यक्ति को रिस्क लेते हुए देखा जा सकता है। ऐसे व्यक्ति कई बार अपने पैसों को, अपने धन को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट कर देते हैं जहां पर लॉस की संभावनाएं हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, मल्टी लेवल मार्केटिंग है। ऐसी चीजों की तरफ नेटिव का रुझान आपको देखने को मिलेगा। लेकिन सूर्य फिंगर का लंबाई में होना एक अच्छा सोशल सर्कल भी व्यक्ति को देता है। अगर हम इनकी सबसे छोटी फिंगर की बात करें यानी बुध फिंगर की, तो यह फिंगर लेंथ में काफी अच्छी है, सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज के करीब पहुंचती हुई, लेकिन यह फिंगर यहां पर लो सेट नजर आ रही है। आपको एक लाइन ड्रॉ कर कर दिखाना चाहूंगा। अगर हम फिंगर्स के बिल्कुल नीचे एक लाइन ड्रॉ करें तो आपको कुछ इस तरह की एक रेखा बनती हुई नजर आएगी, जिसमें आप देख सकते हैं इनकी सूर्य फिंगर, इनकी शनि फिंगर और इनकी गुरु फिंगर तीनों की तीनों काफी हाई सेट हैं, काफी ऊपर से शुरू होती हुई, जबकि इनकी मरकरी फिंगर आपको बाकी की उंगलियों के मुकाबले काफी नीचे से शुरू होती नजर आएगी, जिसकी, जिसको हम लो सेट मरकरी फिंगर कहते हैं, जिसकी वजह से थोड़ा हेजिटेशन भरा और शाई टाइप का नेचर आपको देखने को मिल सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। अगर इनके गुरु पर्वत को देखा जाए तो काफी उभरा हुआ गुरु पर्वत आप देख पाएंगे। यहां पर एक आड़ी रेखा जिसको गुरु वलय भी कहा जाता है, लेकिन यहां पर यह गुरु वलय कंप्लीट नहीं है। गुरु पर्वत उभरा हुआ है, जिस वजह से ऐसा व्यक्ति काफी ज्ञानवान होता है। और गुरु वलय अगर किसी के हाथ में यहां से शुरू होकर यहां तक बन जाए, इस तरह का एक अर्ध चंद्रमा बन जाए, तो इसे कंप्लीट गुरु वलय यानी रिंग ऑफ सोलोमन कहा जाता है। अगर ऐसा चिन्ह हो तो ऐसा व्यक्ति बहुत बड़ा विद्वान हो सकता है। लेकिन इस गुरु वलय की वजह से वैराग्य की भावना व्यक्ति के भीतर उत्पन्न होती है। यहां पर भी यह अधूरा है, भले यह पूरा नहीं है, लेकिन इस वजह से थोड़ी वैराग्य की भावना रहेगी। लेकिन ऐसा व्यक्ति समाज में बहुत अच्छा मान सम्मान भी पाता है। काफी ज्यादा स्पिरिचुअल होते हैं ऐसे व्यक्ति जिनके हाथ में इस तरह का गुरु वलय बन रहा हो। आप यहां पर देख सकते हैं यह कुछ रेखाएं नीचे से ऊपर का रुख करती हुई, इन रेखाओं को प्रोग्रेस लाइंस कहा जाता है। और हाथ में अगर प्रोग्रेस लाइंस मौजूद हों तो ऐसा व्यक्ति अपने ज्ञान के बल पर काफी अच्छी तरक्की जीवन में जरूर पाता है। शनि की बात की जाए तो शनि का जो माउंट है हल्का सा दबा हुआ है। यहाँ पर शनि माउंट का दबना जीवन में मेहनत को बढ़ा देता है। ऐसे व्यक्ति को अपने करियर की शुरुआत के समय काफी संघर्ष भी करना पड़ता है। यहाँ पर आपको इनके शनि पर्वत पर इस एरिया में एक फिश का चिन्ह बनता हुआ भी नजर आएगा। कुछ इस तरह का एक साइन आप देख पाएंगे। इस तरह के चिन्ह को मछली का निशान कहा जाता है और हाथ में कहीं पर भी फिश का सिंबल बने बहुत पॉजिटिव होता है, इसके अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। शनि पर्वत पर ऐसा चिन्ह हो तो ऐसे व्यक्ति को गुप्त विद्याओं की नॉलेज हो सकती है। ऐसा व्यक्ति ऑकल्ट साइंसेस में रुचि दिखा सकता है। जैसे आपको इनके हाथ में एक मिस्टिक क्रॉस यहां पर बनता हुआ, इस क्रॉस को हम मिस्टिक क्रॉस कहते हैं, जो हार्ट लाइन और माइंड लाइन के बीच में बनता हो, यह भी बन रहा है और यहाँ पर एक फिश का चिन्ह भी। तो ऐसे व्यक्ति की रुचि ओकल्ट की तरफ रह सकती है। जैसे यह palmistry है, एस्ट्रोलॉजी, टैरो कार्ड्स, वास्तु, रेकी, जो ऐसी गुप्त विद्याएं होती हैं, इनकी तरफ ऐसे व्यक्ति का खिंचाव रहता है। ऐसा व्यक्ति किसी ऐसी विद्या को सीख सकता है और ऐसे व्यक्ति की सिक्स सेंस बहुत अच्छी होती है। आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास ऐसे व्यक्ति को हो सकता है। कुछ भी अच्छा या बुरा खुद के साथ होने वाला हो, अपने किसी रिलेटिव या मित्र के साथ होने वाला हो, तो ऐसी चीजों का आभास व्यक्ति को पहले से ही हो सकता है। इनके हाथ में एक अच्छी और लंबी शनि रेखा, जिसको हम भाग्य रेखा कहते हैं, मौजूद है। भले ही बीच-बीच में यह रेखा कट रही है, जिसकी वजह से कुछ उतार चढ़ाव भी रहेंगे, लेकिन इस रेखा का हाथ में मौजूद होना बहुत पॉजिटिव होता है। इसके साथ साथ अगर और भी रेखाएं चल रही हों तो यह ओल्ड एज में मल्टीपल सोर्सेस ऑफ इनकम देती हैं, जबकि यह रेखा एक स्पष्ट रेखा के रूप में मौजूद हो तो ऐसे व्यक्ति की लाइफ कंफर्टेबल होगी। ऐसे व्यक्ति को जीवन में कई जगहों से धन की प्राप्ति होती है। कुछ उतार चढ़ाव भी यहाँ पर रहेंगे, क्योंकि इनका जो मनी ट्रायंगल बन रहा है वो भी खुला हुआ है और कुछ रेखाएं इनकी शनि रेखा को काट रही हैं, जैसे आप यहाँ पर देख पाएंगे। कुछ इस तरह से यह रेखाएं काटती हुई, जिस वजह से काफी सारे अप्स एंड डाउन्स। और यह जो एक ट्रायंगल बन रहा है, यह रेखा जो है, यह रेखा माइंड की लाइन है और यह रेखा जिसको हम कहते हैं बुध की रेखा, बुध की रेखा में यहाँ पर ओवरलैपिंग है, जिस वजह से खर्चों की अधिकता रहेगी, लेकिन हाथ में इस एरिया में ट्रायंगल बनना बहुत ही लकी होता है। जिनके भी हाथ पर यहाँ पर ट्रायंगल बनता है, ऐसा व्यक्ति अपनी कोशिशों से, अपनी मेहनत से जीवन में काफी अच्छा धन कमा पाने में और संचय कर पाने में कामयाब हो जाता है। अगर हम इनके सूर्य पर्वत की बात करें तो सूर्य माउंट यहाँ पर हल्का सा दबता हुआ नजर आ रहा है, जिस वजह से यश मिलने में कमी रहती है। जिन लोगों का भी सूर्य पर्वत दबता है, ऐसे व्यक्ति दूसरों के लिए कितना भी काम कर लें, दूसरों की कितनी भी हेल्प कर लें, बदले में कोई एप्रिसिएशन, कोई इनाम नहीं मिल पाता। लेकिन यहाँ पर सूर्य रेखा मौजूद है। सूर्य रेखा का यहाँ पर मौजूद होना बहुत अच्छा माना गया है। हाथ में सूर्य रेखा हो तो ऐसा व्यक्ति अपनी लेटर एज में पहुंचकर, जब भी यह रेखा हार्ट लाइन के आसपास से शुरू हो तो ऐसा व्यक्ति 50 की एज के बाद सोसाइटी में अच्छी पहचान बनाने लगता है और जैसे जैसे ओल्ड एज में पहुँचता है तो एक बहुत अच्छी रेपुटेशन, एक बहुत अच्छी पहचान ऐसे व्यक्ति की सोसाइटी में बन जाती है। सूर्य रेखा के साथ और रेखाओं का होना व्यक्ति के मल्टीपल टैलेंट्स को शो करता है। ऐसे व्यक्ति के फोकस में थोड़ी कमी रह सकती है, लेकिन ऐसा व्यक्ति काफी टैलेंटेड भी होता है। आप यहाँ पर देख पाएँगे इनका जो मरकरी माउंट है, भले ही यह माउंट लो सेट है, लेकिन मरकरी लाइंस हाथ में मौजूद हैं, जिसकी वजह से ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन स्ट्रांग होगा। ऐसे व्यक्ति के कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे रहते हैं, ऐसे व्यक्ति की पूर्वानुमान लगाने की क्षमता काफी बेहतर होती है। यहाँ पर आपको कुछ खड़ी रेखाएँ भी नजर आएँगी, थोड़ा सा क्लोजअप में आपको दिखाना चाहूँगा। इनके मरकरी माउंट के ऊपर यानी बुध पर्वत के ऊपर आपको कुछ इस तरह की बारीक खड़ी लाइनें नजर आ रही होंगी। इन रेखाओं को हीलिंग लाइंस कहा जाता है और हाथ में अगर हीलिंग लाइंस मौजूद हो तो ऐसे व्यक्ति दूसरों की प्रॉब्लम्स को दूर करने वाले होते हैं। अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह या कंसल्टेशन के जरिए लोगों की प्रॉब्लम्स को दूर करने की काबिलियत ऐसे व्यक्ति के भीतर आपको देखने को मिलेगी। इनकी मेजर लाइंस को चेक किया जाए तो आप देख सकते हैं इनकी जो हार्ट लाइन है काफी अच्छी है, स्ट्रेट चल रही है, गुरु पर्वत के पास पहुँचती हुई, लेकिन कुछ डाउनवर्ड ब्रांचेस भी यहाँ पर मौजूद हैं। आप देख सकते हैं कुछ इस एरिया में आके थोड़ी डाउनवर्ड ब्रांचेस होना लेटर एज में कुछ माइनर हेल्थ इश्यूज को दर्शाती हैं। अदरवाइज कोई मेजर प्रॉब्लम यहाँ पर हार्ट लाइन के जरिए नजर नहीं आ रही, लेकिन लेटर एज में चलकर blood pressure, thyroid, cholesterol, diabetes जैसी समस्याएँ होने की संभावनाएँ रहेंगी और पेट से जुड़ी समस्याएँ भी ऐसे व्यक्ति को होती हैं जिनकी बुध रेखा में इस तरह से कोई गैप या कोई ब्रेक नजर आए। डाइजेस्टिव सिस्टम से जुड़ी समस्याओं का सामना ऐसे व्यक्ति को करना पड़ सकता है। इनकी मस्तिष्क रेखा की बात करें तो आप देख पाएँगे मस्तिष्क रेखा कुछ इस तरह से ओवरलैप्ड होकर आगे बढ़ती हुई, जिस वजह से बेचैनी और एंजाइटी जैसी समस्या का सामना करना पड़ता है। जब भी यह रेखा इस तरह से ब्रोकन हो तो ऐसे व्यक्ति को कुछ मानसिक समस्याएँ होने की संभावना रहती है, लेकिन ओवरऑल मेमोरी अच्छी रहेगी क्योंकि यहाँ पर इनका जो फर्स्ट हाफ है इस रेखा का वो काफी स्ट्रांग है। जीवन रेखा को देखा जाए तो इनकी जो जीवन रेखा है लंबी है। जीवन रेखा आप देखेंगे यहाँ से शुरू होकर बिल्कुल कलाई तक पहुंचती हुई। एक लंबी लाइफलाइन का होना काफ़ी पॉजिटिव है। जिनके भी हाथ में जीवन रेखा अच्छी लेंथ में होती है, ऐसे व्यक्ति की एज लंबी रहती है। लगभग 75 के आसपास की एज को ऐसा व्यक्ति एंजॉय कर पाता है। जीवन रेखा के साथ साथ आपको एक रेखा और चलती हुई नजर आएगी। इस रेखा को मंगल की रेखा यानी मार्स लाइन कहा जाता है। हाथ में मंगल रेखा मौजूद हो तो ऐसा व्यक्ति प्रॉपर्टी के मामले में भी लकी होता है। जीवन में काफी अच्छी प्रॉपर्टी बना पाने में कामयाब रहता है। काफी अच्छी एनर्जी एंड स्टैमिना भी यह रेखा व्यक्ति को देती है। जिनके भी हाथ में मंगल रेखा होगी ऐसा व्यक्ति एनर्जेटिक होगा, लेकिन थोड़ी सी अग्रेसिव नेचर भी आपको ऐसे व्यक्ति की देखने को मिल सकती है। अगर हम इनके हाथ में बनने वाले फिश सिंबल की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे केतु एरिया के ऊपर एक मछली नुमा आकृति आपको बनती हुई नजर आएगी। यहाँ से अगर आप देखेंगे तो आपको कुछ इस तरह की एक शेप बनती हुई यहाँ पर नजर आएगी। इस तरह का जो चिन्ह है यहाँ पर बनना इंडिकेट करता है कि नेटिव को जीवन में कई बार अचानक धन का लाभ हो सकता है। यहाँ पर इस तरह का फिश का सिंबल बनना बहुत लकी होता है। ऐसा साइन बनने से ऐसे व्यक्ति को शेयर मार्केट से, लॉटरी के जरिए, इंश्योरेंस के जरिए, इनहेरिटेंस यानी पुश्तैनी जमीन जायदाद के जरिए भी धन की प्राप्ति होने के योग बनते हैं। और यह चिन्ह होने से लंबी दूरी की यात्राएं करने के मौके भी ऐसे व्यक्ति को जीवन में मिल सकते हैं। अब यहां पर देखेंगे इनके वीनस एरिया को यानी शुक्र पर्वत को उभरा हुआ वीनस का माउंट आपको इनकी हथेली में नजर आएगा। यह उभरा हुआ होना इंडिकेट करता है कि ऐसे व्यक्ति को जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं मिल जाएंगी, हर तरह के कंफर्ट्स को ऐसा व्यक्ति एंजॉय करेगा। लेकिन इस माउंट के ऊपर वरी लाइंस का होना अच्छा नहीं होता। यह जो रेखाएं आप देख पाएंगे इस तरह की आड़ी रेखाएं, यह रेखाएं पारिवारिक जीवन के लिए अच्छी नहीं मानी जाती। ऐसी रेखाएं हाथ में होने से व्यक्ति की मैरिड लाइफ में भी डिस्टर्बेंस आ सकती है। पारिवारिक जो मेंबर्स हैं, सदस्य हैं, उनकी हेल्थ को लेकर भी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है और रिलेशनशिप में भी कुछ दिक्कतें इस तरह की रेखाओं की वजह से होना संभव है। अगर हम इनके चंद्र पर्वत की बात करें तो चंद्र पर्वत का एरिया अच्छा नजर आ रहा है, लेकिन इस पर काफी सारी बारीक रेखाएं होने से एंग्जाइटी और बेचैनी जैसी समस्याएं रहेंगी और यहाँ पर इनकी मस्तिष्क रेखा में भी इस तरह की ब्रेक होने की वजह से कुछ मानसिक एंग्जाइटी का सामना व्यक्ति को करना पड़ सकता है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।